हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेहसन वाली गोबी बनाने जा रही हूं, यह बहुत ही इजी और टेस्टी दिश है, इसके लिए मुझे चाहिए एक मीडियम साइज का गोबी का फूल, यह देखिए मैंने इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है, बहुत बड़े टु पूरी यह गांच, जिसको कि मैंने यह चील के रख लिया है, एक इंच अद्रक का टुकड़ा, यह 20-25 कली लैसुन होगा, इसमें लैसुन अच्छी मात्रा में डलता है, थोड़ी सी मोटी कुटी हुई काली मिर्च, और यह लैसुन वाला नमक, गार्लिक साल्थ है मेरे पा बस यह एक चम्मचतेर होगा, थोड़ा सहर डाल देते हैं, इसमें मैं हम गोबी को डालेंगे, गरम हो जाए थोड़ा, देखे गरम हो गया है, अब इसमें हम यह गोबी को डाल देंगे, इसमें कुछ नहीं डालना है, केवल गोबी डालेंगे आप, और ये नमक, ये गार्लिक साथ हम इसमे थोड़ा साथ अपने हिसाब से आप दालें, गार्लिक साथ नहीं है तो आप नौर्मल साथ आप दालें, ऐसा कुछ नहीं है बस अब हम इसको ढख देंगे, इसको ढख के हम थोड़ा सा गलने दा पताएंगे इसको बहुत ज्यादा नहीं गलाना, गोवी खड़ी खड़ी रहे और गल भी जाए गोवी खड़ी खड़ी है और एक दम गल शुखी है इसको हम निकाल लेते हैं गयर पंतर लेते हैं और इसको निकाल लेएंगे निकाल लेएंगे इसमें थोड़ा सा ये ओलिव और डालेंगे ये जो लैसुन और अद्रग मैंने लिया था इसको मैंने कूट लिया है इसको बारीक नहीं पीसना है या तो कद्दू कस कर लें या कूट लें इसका फ्लेवर कूटने से ही बढ़िया आता है बस इसको जैदा लाल भी नहीं करना है गुलाबी हो जाए ये देखिए लैसुना अद्रग भून चुका है गुलाबी हो ये बहुत जैदा लाल नहीं करना है इसमें अद्रग होती है तो इकड़ाई में चिपकती बहुत है अब हम इसमें ये गोबी डाल देंगे नमक हम प इसको अच्छे से mix कर लेंगे अब गोभी हमारी तयार हो गई हम गैस बन कर देते हैं अब हम इसमें ये मोटी कुटी हुई काली मिस डालेंगे काली मिस मोटी कुटी हुई ही डालना है बहुत बारीक नहीं डालना है अब इसमें हम धनिया डालकर mix कर देंगे और ये नीबू डालेंगे ये आधा नीबू मैंने इसमें डाला है अब आपको ज्यादा खटा पसंद है तो आप पुरा नीबू भी डाल सकते हैं इसको अच्छे से बिला लें और हमने इसको सर्व करते हैं इसको हम हरे धनिया से गानिश कर लेते हैं बहुत ही सिंपल और टेस्टी रेस्पी है आप सब लोग इसको जरू बनाएं अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरू करें सब्सक्राइब ना किया हो तर सब्सक्राइब जरू करें हेलो फ्रेंड्स दादा दादी की किचन में आपका स्वागत है आप मेरे फेस्बूक इंस्टाग्राम और ट्वीटर पेज को फॉलो जरूर करें मैंने इन सब का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है झाला कि झाला कि जड़ घुलो जरुब को रिया है झाल झाल